नमस्कार, मैं advocate_naresh_kudal आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल vidhan ka gyan पर। दोस्तों, नागरिकता एक ऐसा टॉपिक है जिससे देश में रहने वाले हर व्यक्ति का सरोकार होता है। हर व्यक्ति को ये पता होना चाहिए कि वो देश का नागरिक है या नहीं, और अगर है तो किन आधारों पर, क्योंकि कोरोना काल के पहले के कुछ समय में इस बात पर देश में काफ़ी बवाल हुआ था। हालांकि इस वीडियो में मैं nrc, एनपीआर या CAA के बारे में कोई बात नहीं करने वाला हूं, लेकिन नागरिकता को लेकर कानूनी प्रोविज़न क्या हैं और उनके अनुसार देश का नागरिक कौन-कौन है, इस बात पर चर्चा हम जरूर करेंगे। दोस्तों, हमारे चैनल पर और भी बहुत सारे लीगल टॉपिक्स पर वीडियोज़ अवेलेबल हैं, इसलिए आप चैनल को विजिट ज़रूर करें और रेगुलर अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। नागरिकता क्या है, इसको हमारे मौजूदा कानून में डिफाइन नहीं किया गया है, लेकिन मोटे तौर पर बात करें तो नागरिकता किसी देश और व्यक्ति के बीच का संबंध है, जिससे उस व्यक्ति के किसी देश में रहने और अन्य चीज़ों के बारे में अधिकार और कर्तव्य तय किए जाते हैं। दोस्तों, जब 1947 में भारत आज़ाद हुआ तो उसके बाद आज़ाद भारत के लिए सन 1950 में हमारा constitution बना, जिसके article 5 से 11 में नागरिकता के लिए बेसिक प्रोविजंस दिए गए, और फिर सन 1955 में citizenship के लिए अलग से citizenship act भी बनाया गया। संविधान लागू करते टाइम जो प्रोविज़न किए गए उसमें सामान्य लोगों के लिए बेसिक चीज़ ये थी कि भारत का नागरिक होने के लिए किसी भी व्यक्ति के लिए ये ज़रूरी था कि वो संविधान के लागू होने के समय पर भारत में रह रहा हो, और इसके साथ तीन में से एक कंडीशन पूरी होनी ज़रूरी थी, जिनमें पहली कंडीशन थी कि वो भारत में जन्मा हो, दूसरी कंडीशन ये कि उसके माता-पिता में से कोई भी भारत में जन्मा था, और तीसरी ये कि संविधान लागू होने के 5 साल पहले से नॉर्मली वो भारत में कहीं पर भी निवासी रहा हो, तो ऐसा व्यक्ति भारत का नागरिक माना जाएगा। ध्यान रहे कि तीनों में से अगर कोई भी एक कंडीशन पूरी कर ले तो ऐसे व्यक्ति को भारत का नागरिक माना गया है। यानी कि जब हमारा संविधान लागू हुआ तो भारत में रह रहे लगभग हर व्यक्ति को जन्म के कारण से भारत का नागरिक माना गया है। इसके बाद हम सभी जानते हैं कि आज़ादी के टाइम ही देश का पार्टीशन भी हुआ था, तो भारत से पाकिस्तान चले जाने वाले और पाकिस्तान से भारत आ जाने वाले लोगों के लिए भी प्रोविज़न किया गया कि कोई व्यक्ति जो 19 जुलाई 1948 के पहले भारत से पाकिस्तान आ गया है और तब से नॉर्मली भारत में ही रहता है और उसके माता-पिता, दादा-दादी या नाना-नानी में से कोई भी 1935 के टाइम के भारत में जन्मा हो, तो ऐसे पाकिस्तान से आए व्यक्ति को भी भारत का नागरिक ही माना जाएगा। उस टाइम काफ़ी लोग ऐसे भी थे जो 19 जुलाई 1948 के बाद पाकिस्तान से भारत आए, तो उनके लिए प्रोविज़न रखा गया कि उनको भारत सरकार के पास नागरिकता के लिए अप्लाई करना होगा और सरकार उनको नागरिकता दे तो ही उनको भारत का नागरिक माना जा सकेगा।
ये तो बेसिक प्रोविज़न थे जो हमारा constitution लागू होने के टाइम पर किए गए थे। constitution के आर्टिकल 11 में संसद को ये पावर दी गई कि संसद नागरिकता देने के लिए और नागरिकता की समाप्ति के लिए कानून बना सकेगी, जिस पावर को यूज करते हुए संसद ने नागरिकता अधिनियम यानी citizenship act 1955 पारित किया और बाद में टाइम टू टाइम इसमें अमेंडमेंट भी किए गए। इस एक्ट में जो जन्म के आधार पर नागरिकता के प्रोविज़न दिए गए हैं वो हमें समझने ज़रूरी हैं। citizenship act की सेक्शन 3 में जन्म के आधार पर नागरिकता के बारे में प्रोविज़न किया गया है। इस एक्ट में 26 जनवरी 1950 के बाद पैदा हुए लोगों के लिए ही प्रोविज़न किया गया, क्योंकि इसके पहले की स्थिति के लिए तो constitution में पहले ही प्रावधान किए जा चुके थे। citizenship act में तीन कैटेगरी हैं। पहली कैटेगरी में वो लोग हैं जो 26 जनवरी 1950 के बाद और 1 जुलाई 1987 के पहले भारत में पैदा हुए, वो भारत के सिटीजन होंगे चाहे उनके माँ-बाप कहीं के भी हों। दूसरी कैटेगरी में वो लोग हैं जो 1 जुलाई 1987 को और उसके बाद और 2 दिसंबर 2004 के बीच भारत में पैदा हुए, और यदि उनके माता-पिता में से कोई भी एक इंडिया का सिटीजन है तो ऐसे जन्मे बच्चे को भी इंडिया का सिटीजन माना जाएगा। और तीसरी कैटेगरी में वो लोग हैं जो 3 दिसंबर 2004 को या इसके बाद जन्मे हैं और जिनके माता-पिता दोनों भारत के सिटीजन हैं या फिर जिनके माता-पिता में से कोई एक भारत का सिटीजन है और दूसरा भारत में इलीगल इमिग्रेंट ना हो। तीनों कैटेगरी को एक बार फिर से समझते हैं। डेट्स के आधार पर पहली कैटेगरी में वो लोग हैं जो 26 जनवरी 1950 से 1 जुलाई 1987 के पहले भारत में पैदा हुए हैं। दूसरी कैटेगरी में वो लोग हैं जो 1 जुलाई 1987 से 2 दिसंबर 2004 के बीच भारत में पैदा हुए। और तीसरी कैटेगरी में वो लोग हैं जो 3 दिसंबर 2004 को या उसके बाद भारत में पैदा हुए। अब तीनों कैटेगरी में अंतर ये रखा गया है कि 26 जनवरी 1950 के बाद और 1 जुलाई 1987 के पहले अगर कोई व्यक्ति भारत में जन्मा है तो उसका भारत में पैदा होना नागरिकता के लिए पर्याप्त है, भले ही उसके माँ-बाप कहीं के भी नागरिक क्यों ना हो। इसके बाद अगर कोई व्यक्ति 1 जुलाई 1987 से 2 दिसंबर 2004 के बीच भारत में पैदा हुआ तो उसके लिए जन्म के अलावा ये कंडीशन और जोड़ दी गई कि उसके माँ-बाप में से कोई एक भारत का नागरिक होना ज़रूरी है। और अगर कोई 2 दिसंबर 2004 के बाद भारत में पैदा हुआ है तो एक कंडीशन और जोड़ दी गई कि या तो उसके माँ-बाप दोनों ही भारत के नागरिक हों या फिर माँ-बाप में से एक भारत का नागरिक हो और जो नागरिक नहीं है वो भारत में इलीगल इमिग्रेंट नहीं होना चाहिए।
इलीगल इमिग्रेंट वो व्यक्ति होता है जो दूसरी कंट्री का है और इंडिया में बिना वीज़ा के आकर रहने लग जाता है। दोस्तों, पिछले दिनों नागरिकता कानून में संशोधन और national population register आदि को लेकर जो बवाल मचा था उसके पीछे असल कारण क्या है, इसकी व्याख्या तो हर आदमी की अलग अलग है। लेकिन citizenship एक्ट में ऐसा कुछ भी नहीं है कि देश की नागरिकता रजिस्टर या पॉपुलेशन रजिस्टर बनाने मात्र से किसी की नागरिकता छीन ली जाए या फिर कोई व्यक्ति देश का नागरिक नहीं रह जाए। दोस्तों, मुझे तो विरोध का कोई जायज़ कारण नज़र नहीं आता। अगर आपको कोई ऐसा कारण समझ में आया हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो की जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक भी कर दें और सबसे ज़रूरी बात कि अगर आपको अपने किसी भी मैटर पर मुझसे डिस्कस करने के लिए बात करनी हो तो आप स्क्रीन पर ऊपर दिखाई दे रहे नंबरों पर फ़ोन या फिर WhatsApp करके कॉल बुक भी करवा सकते हैं। ऐसी ही इंटरेस्टिंग जानकारियों के लिए बने रहिए हमारे साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में।